प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है बालाघाट जिले की चिट्ठी। आलेख श्रीनिवास चौधरी, वाचक स्वर संयुक्ता बैनर्जी। बालाघाट जिले में दो वर्ष पहले ग्रामीण आजीविका मिशन की महिलाओं को जल जीवन मिशन की नल जल योजनाओं में जल कर वसूली की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। बालाघाट जिले में किया गया ये नवाचार सफल रहा और पंचायत और ग्रामीण विकास विभाग ने इसे अब प्रदेश में लागू कर दिया है। अब प्रदेश के सभी जिलों में नल जल योजनाओं में जल कर की वसूली का दायित्व आजीविका मिशन के महिला स्व सहायता समूहों को दिया जा रहा है। इससे आजीविका मिशन से जुड़ी महिलाओं को रोजगार मिल रहा है और वे आर्थिक रूप से मजबूत बनने की ओर अग्रसर हो रही हैं। ग्रामीण आजीविका मिशन के जिला परियोजना प्रबंधक ओम प्रकाश बेदुआ ने बताया कि जिले के 405 महिला समूहों ने जल कर की वसूली करने के लिए अपनी सहमति प्रदान कर दी है और इनमें से एक सौ नवासी समूहों द्वारा काम शुरू कर दिया गया है। भारत निर्वाचन आयोग के निर्देशानुसार बालाघाट जिले में भी मतदाता सूची के विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण का काम 25 मई से शुरू कर दिया गया है। ये 4 अक्टूबर तक चलेगा। इस दौरान नए मतदाताओं के नाम जोड़ने, मृत मतदाताओं के नाम हटाने, वोटर आईडी कार्ड में संशोधन के लिए शनिवार और रविवार को विशेष शिविर भी लगाए जाएंगे। कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी डॉक्टर गिरीश कुमार मिश्रा ने जिले के सभी मतदाता केन्द्रों के बीएलओ को निर्देशित किया है कि वे मतदाता सूची के पुनरीक्षण का काम पूरी सावधानी के साथ करें। विश्व तंबाकू निषेध दिवस पर जिला चिकित्सालय बालाघाट से रैली निकाली गई। मुख्य चिकित्सा और स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर मनोज पांडे के मार्गदर्शन में सिविल सर्जन डॉक्टर संजय धबड़गांव ने रैली को झंडी दिखाकर रवाना किया। रैली के समापन पर तंबाकू निषेध पर कार्यशाला का आयोजन किया गया। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान कल तीन जून को मलाजखंड आएंगे। श्री चौहान इस अवसर पर आयोजित महिला सम्मेलन में मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना के अंतर्गत महिलाओं को स्वीकृति पत्रों का वितरण करेंगे। मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना के अंतर्गत दावे आपत्तियों के निराकरण के बाद जिले में तीन लाख बावन हजार तीन सौ चौवन महिलाएं पात्र पाई गई हैं। श्री चौहान यहां आवासीय भू अधिकार पत्रों का वितरण करेंगे और विभिन्न विभागों के दो सौ सात करोड़ इकहत्तर लाख रुपए के विकास कार्यों का लोकार्पण और भूमि पूजन भी करेंगे। जिले में कृषि के क्षेत्र में अधोसंरचना विकास पर काम किया जा रहा है। किसान अपने उत्पादन की ग्रेडिंग, प्रोसेसिंग और पैकेजिंग कर अधिक से अधिक लाभ कमा सके, इसके लिए देश में दस हजार एफपीओ बनाने का काम चल रहा है और इस पर केंद्र सरकार छह हजार आठ सौ पैंसठ करोड़ रुपए खर्च कर रही है। ये बात केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने विश्व मधुमक्खी दिवस पर वारासिवनी में आयोजित कार्यक्रम में कही। उन्होंने इस अवसर पर राजा भोज कृषि महाविद्यालय के 80 करोड़ रुपए की लागत से बने भवन, छात्रावास और ऑडिटोरियम हॉल का लोकार्पण किया।
पिछड़ा वर्ग कल्याण आयोग के अध्यक्ष गौरीशंकर बिसेन ने कलेक्ट्रेट सभाकक्ष में व्यापारियों, पार्षदों और अधिकारियों की बैठक कर नगर की साफ सफाई और स्वच्छता को लेकर चर्चा की। बैठक में तय किया गया कि दुकानों से निकलने वाला कचरा नालियों में नहीं डाला जाएगा। सभी दुकानदार अपनी दुकान में बड़े आकार की डस्टबिन रखेंगे। बालाघाट नगर को पॉलिथीन मुक्त करने के लिए पॉलिथीन की बिक्री और उपयोग प्रतिबंधित किया जाएगा। हाल ही में कक्षा दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षा का परिणाम घोषित किया गया है। बालाघाट जिले का कक्षा दसवीं का परीक्षा परिणाम सड़सठ दशमलव तीन पाँच प्रतिशत और कक्षा बारहवीं का परीक्षा परिणाम बावन दशमलव तीन पाँच प्रतिशत रहा। प्रदेश की मेरिट सूची में बालाघाट जिले के कक्षा दसवीं के इक्कीस विद्यार्थियों ने टॉप टेन में स्थान बनाया है, जबकि कक्षा बारहवीं की मेरिट सूची में बालाघाट जिले के वाणिज्य संकाय के दो और कृषि संकाय के एक विद्यार्थी ने स्थान बनाया है। जिला शिक्षा अधिकारी अश्विनी उपाध्याय ने बताया कि पिछले वर्ष की तुलना में इस साल कक्षा दसवीं के परीक्षा परिणाम में दस प्रतिशत की वृद्धि हुई है। जिला कलेक्टर डॉक्टर गिरीश कुमार मिश्रा और जिला पंचायत सीईओ डीएस रणदा के मार्गदर्शन में जिला पुरातत्व पर्यटन और संस्कृति परिषद द्वारा पर्यटन और पुरातत्व स्थलों के प्रचार प्रसार और संरक्षण के लिए प्रयास किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में जिले की धरोहर को बिना किसी सरकारी खर्च के स्वच्छ और सुंदर बनाने के लिए स्वच्छता अभियान की शुरुआत की गई है। जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।